हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू आवर चैनल मैं कपल कुमार एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ आसा करता हूँ आप और आपका परिवार एकदम सुरक्षेत होगा इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं नेट यबर नेट वर्क टायप्स के बारे में है जैसा कि आप लोग जानते हैं आप लोगोंने कई बार सुना होगा LAN, WAN, LAN, WAN, यानि की Local Area Network and Wide Area Network आपने पहले सुने होंगे बट आपने PAN, PAN, WAN, CAN, MAN, SEND ये चीज़ें आपने कम सुनी होंगे लेकिन LAN and WAN यानि की Local Area Network and Wide Area Network से आप बहुत ज़्यादा फैमिलियर होंगे तो ये सारी जो टर्म्स हैं इस वीडियो के बाद में अपका कोई भी डाउट नहीं रहेगा तो चलिए quickly start कर लेते हैं वीडियो start करने से पहले आपसे एक छोटी से request है अगर आप चैनल पर नई हैं तो चैनल को subscribe कर लें and bell icon को press कर लें जिससे आप upcoming वीडियो की notification मिशना करें सबसे पहले हम लोग बात करते हैं PAN, PAN यानि की यह होता है हमारा personal area network ठीक है Personal area network वो होता है जब हम अपने laptop से mobile या फिर tablet को connect करते हैं अब वो चाहे wirelessly connect करें या फिर हम लोग उसे USB cable के थुरू wired के थुरू उसको connect करें तो वो आता है हमारा personal area network के अंदर second जो आता है वो है local area network ये जो है वो office या फिर home में use होता है ये एक छोटे से area में network में कैसारे devices को आपस में connect करता है जैसे की printer हो गया ठीक है एक या एक से ज़ादा computers हो गए वो आपस में connected है उसको हम लोग local area network कहेंगे थर्ड जो network आता है वो है WLAN यान की wireless ये W stand for wireless and L for local area network जो हम लोगों ने local area network देखा था उसमें हमने use किया था cat6 या फिर cat5 LAN cable यहाँ पर जो cables used नहीं होती यहाँ पर wirelessly जो devices है वो एक दूसरे से आपस में connect रहते हैं जैसे की wireless printer, wireless laptop जो है आपस में communicate करते हैं wirelessly next जो network टाइप आता है वो है CAN यह होता है मारा campus area network यह जो network है वो companies या फिर universities या college या schools में mostly use होता है इस area network में एक जो building है यहाँ पर माल लीजिए LAN है local area network है और एक और campus के अंदर another building है B2 जिसमें की land 2 है यह हमारी building 1 हो गई B1 और यह हो गया land 1 तो इन दोनों को आपस में अगर हम connect करते हैं यानि की इस local area network के जो computers है वो इस local area network से अगर communicate करें तो उसको हम लग बोलेंगे CAN यानि की campus area network next आता है MAN यानि की metropolitan area network इसमें क्या होता है यह जो है mostly use होता है cities या फिर towns में ठीक है जैसे की मान लीजिए यह एक city है यहाँ पर एक office है O1 और यहाँ से 15 km की दूरी पर है एक other office O2 और यहाँ से 20 km पर है एक और office O3 और यह distance है suppose 10 km तो जो communication हम लोगों को setup करना है O1, O2 और O3 यानि की office 1, office 2 and office 3 के अंदर तो हम लोग जो network types पर जाएंगे वो या MAN यह जो है city या फिर towns के लिए mostly use किया जाता है नेक्स्ट जो हमारा area network type आता है वो है storage area network यह जो है mostly use किया जाता है for high speed के लिए high speed के लिए जहां required होती है वहाँ पर हम लोग इसको SAN को use करते हैं और जब हम deal करते हैं large amount of data के साथ large amount data के साथ जब हम deal कर रहे हो और हमको speed चाहिए तो हम लोग SAN यानि की storage area network की तरफ जाते हैं then हमारे पास में next area network आता है जो की है W A N यानि की wide area network यह जो network है वो सबसे बड़ा network है यह है largest area network ठीक है कैई सारे land को कैई सारे man को और कैई सारे can को यह आपस में connect कर देता है इसका सबसे best example है internet hope फिरता हूँ यह वीडियो आपको informative लगा होगा और पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो तो इसे like करें अपने friends and family के साथ मैं इसको share करें जिससे की वो भी इन network types के बारे में जान पाएं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें for more updates के लिए and bell icon को press करना है thank you for watching this video